हलो फेंड्स इस वीडियो में हम बात करेंगे chemical classification of anti-epileptic drugs के बारे में तो ये जो chemical classification है anti-epileptic drugs का इसको अपने ट्रिक से याद कर सकते हैं जो ट्रिक है भाई साब B का मतलब है हमारे पास यहाँ पर बार्बिचुरेट A से मतलब है हमारे पास हाइडेंटोइन A से मतलब है हमारे पास Alephatic Carboxylic Acid Derivatives I से Immunostilbens S से बनता है हमारे पास सकसिनामाइड A से बनता है हम A को हम Others के लिए यूज ले रहे हैं यहाँ पर वो नहीं है सो यहाँ यहाँ पर A से मतलब हम Others को बोलते हैं ठीक है? Others और B से बनता है हमारे पास कौन सा? Benzodiazepines अगर हम बात करते हैं सबसे पहले क्लास के बारे में जो है Barbiturate तो Barbiturate का एक्जामपल है हमारे पास Phenobarbitone दूसरा है हमारे पास Hydentoin Hydentoin जो क्लास है उस क्लास के अंदर हमारे पास दो drug आती है जिसमें पहली वाली जो drug है Phenetoin यह बहुत important drug है और दूसरी होती है Phosphophenetoin Actually यह जो Phosphophenetoin होती है यह जो आपको drug दिखे लिए Phosphophenetoin यह drug क्या होती है? एक pro drug होती है और यह क्या करती है? कुछ metabolic reactions के द्वारा Phenetoin का formation करती है जो हमारे पास तीसरी क्लास है Elephatic Carboxylic Acid Derivatives की इसके अंदर हमारे पास दो drugs आती है जिसमें पहला होता है हमारे पास Sodium Welproate और दूसरा होता है Dye Welproate जो हमारे पास next class है वो है हमारे पास Immunostilbenz के नाम से आती है इसके अंदर हमें दो drugs के नाम याद करने है एक तो है हमारे पास Carbamazepine और एक है हमारे पास कौन सी Oxcarbazepine ठीके गाईस इसके बाद हमारे पास जो पांचवी class है वो है हमारे पास S से बनता है हमारे पास Succinemide ये Succinemide के अंदर आपको एक drugs क्या रखने पड़ती है वो है हमारे पास Ithosuccinemide इसके बाद बहुत सारी others जो anti-epileptic drugs है ये कई सारी modern drugs होती है जिसके अंदर हमारे पास important drugs है कुछ for example हमारे पास Gabapentine है हमारे पास Lemotrizin है हमारे पास Trigabalin है और एक ट्रक का नाम जो की important है वो है Levetteracetum इसके बाद हमारे पास जो next class है और जो last class है वो है हमारे पास Benjadigepins और Benjadigepins है इसके अंदर आपको नाम normally पता ही रहता है इसके अंदर हमारे पास example है Lorazepam Diazepam Clobazam और एक है clone ना चेंपाँ ओकी गाईस एक्चुली यह जो classification होता है यह university exams के अंदर बहुत सारी बार पूछा जाता है तो इसको आप द्यान दगे Thank you guys watching for this video अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइब और share जरूर कीजिए अबने friends के साथ Thank you